नमस्कार, मैं praveen bajpai अपने YouTube चैनल Math with praveen bajpai पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज जो पेपर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है 9 अगस्त 2019 3rd shift का mts का पेपर। तो इसके सारे मैथ्स के क्वेश्चन को हम लोग आज की क्लास में सॉल्व करेंगे। जैसा कि आपको पता है कि डेली एक शिफ्ट का कंप्लीट मैथ्स का सोल्यूशन मैं इस चैनल पे आपको प्रोवाइड कराता हूं। उसके अलावा आपकी कंप्लीट जो टाइप वाइज मैथ्स की क्लास है वो भी स्टार्ट हो चुकी है। बस आप लोगों को करना क्या है कि क्लासेस को ज़्यादा से ज़्यादा देखिए और जो भी कंटेंट आपको दिया जा रहा है उसका आप 110% यूटिलाइज़ करिए। और इतना मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि जो जितना भी कंटेंट मैं आपको पढ़ा रहा हूं उसको अगर आपने ईमानदारी से पढ़ लिया तो 25 आउट ऑफ 25 नंबर लाने की जिम्मेदारी मेरी है, आपका पूरे में पूरा स्कोर आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस सेशन को। बस आप लोग इसी तरीके से प्यार और सपोर्ट देते रहिए। उसके अलावा अगर आपको चीज़ें समझ में आती हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर भी करिए। देखिए, पहला जो क्वेश्चन दिया है वो दंड आरेख का दिया हुआ है। यहाँ पे जो नीली वाली पट्टी है वो बता रही है प्रोडक्शन को, यानी कि उत्पादन को, और जो नारंगी वाली जो पट्टी है वो बिक्री को बता रही है। तो यहाँ पे क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि कंपनी ए, बी और सी द्वारा कुल मिलाकर बिक्री की गई यूनिटें कंपनी ए, बी और सी द्वारा कुल मिलाकर उत्पादित यूनिटों का लगभग कितना प्रतिशत है। तो बिक्री कितनी की गई भाई, ए में बिक्री है 650 की, बी में है 300 और सी में है 150, यानी कि टोटल बिक्री कितनी है 1100। और अगर हम उत्पादन की बात करें तो ए में कितना है 900 का, बी में कितना है 700 का और सी में कितना है 300 का, यानी कि 9 7 16 और 3 कितना हुआ 1900। तो 1900 का कितना परसेंट होगा, तो 0 से 0 कैंसिल हो गया, 19 से काटेंगे उन्नीस पच्चीस पचानवे, यानी कितना बचा 15, उन्नीस सत्ते कितना हुआ 133, फिर कितना बचा यहाँ पे उन्नीस सत्ते एक सौ तैंतीस हुआ, तो फिर यहाँ पे कितना बचा आपका 7 और 1 17। अब हम क्या करेंगे, एक जीरो बढ़ाएंगे, अब 19 नमा जाएगा नहीं, 19 अट्ठे जाएगा, यानी कि सत्तावन पॉइंट समथिंग आएगा। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, पहला वाला जो ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि यहाँ पे लगभग में बताना है तो लगभग में आपका 58 जो होगा वो करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, देखिए ये भी क्वेश्चन आपका दंड आरेख का है। यहाँ पे क्या पूछा गया आपसे कि सभी कंपनियों को मिलाकर उत्पादित यूनिटों की औसत संख्या कितनी है, यानी कि टोटल जो उत्पादन हुआ है, टोटल जो प्रोडक्शन हुआ है उसका आपको एवरेज बताना है। तो सभी को जोड़ लेंगे और जितनी संख्या है उनसे डिवाइड कर देंगे। तो 9 और 7 कितना हुआ 16, 16 3 कितना हुआ 19, तो 1900 ये हो गया। अब देखो 850 और 550, तो ये कितना हो गया 1400 ये हो गया। तो 1900 और 1400 कितना हुआ 3300 और 600 कितना हुआ 3900, और इसको हम लोग डिवाइड कर देंगे 6 से, क्योंकि टोटल 6 संख्या हैं। तो 6 से काटेंगे छः छंग छत्तीस और छः पंचे तीस, यानी कितना आएगा 650 आएगा, यानी कि तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, देखिए दिया हुआ है किसी मद पर 20% की छूट की पेशकश किसी मद पर 20 परसेंट की छूट की पेशकश की गई, एक प्रोमो कोड का प्रयोग कर ऋषि 4 परसेंट नकद वापस प्राप्त करता है, तो समतुल्य छूट क्या होगी। तो पहले क्वेश्चन समझिए कि एक दुकानदार पहले, जैसे मान लेते हैं कस्टमर है, वो 20 परसेंट की छूट की पेशकश करता है, उसके बाद फिर वो रिक्वेस्ट करता है और 4 परसेंट की और छूट ले लेता है। यानी कि एक किसी वस्तु पर 20 परसेंट और 4 परसेंट की छूट दी गई तो ओवरऑल छूट कितनी होगी। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, 20 प्लस चार माइनस बीस इंटू चार बट्टे कितना होगा, हंड्रेड होगा। तो बीस पंचे होगा और यहाँ पे काटेंगे तो पॉइंट एट आएगा। तो बीस में चार जोड़ेंगे तो कितना हुआ चौबीस, और चौबीस से पॉइंट एट घटाएंगे यानी कि तेईस पॉइंट टू जीरो होगा। तो चौथा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। तो उम्मीद है कि क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है 612 किलोमीटर की यात्रा करने के लिए ट्रेन बी की तुलना में ट्रेन ए 9 घंटे अधिक समय लेती है। यदि ट्रेन ए की गति को दुगना कर दिया जाए तो वह ट्रेन बी की तुलना में तीन घंटे कम समय लेती है। ट्रेन बी की गति क्या होगी। देखो हमेशा आप याद रखो कि अगर डिस्टेंस आपकी कांस्टेंट होती है तो अगर टोटल टाइम दिया है तो वो फिक्स डिस्टेंस कैसे निकालते हैं, एक्स वाई बटे x plus y into total time. और अगर टाइम का डिफरेंस दिया है तो कैसे निकालते हैं, एक्स वाई बटे एक्स अंतर वाई इंटू टाइम का डिफरेंस। अब अंतर का मतलब होता है कि हमेशा पॉजिटिव रखेंगे, जो बड़ी जो चाल ज़्यादा होगी उसी में से हम छोटी चाल को घटाएंगे। तो यहाँ पे क्या है, टाइम का डिफरेंस दिया, नौ घंटे अधिक लगता है फिर तीन घंटे कम समय लगता है, यानी कि टाइम का डिफरेंस दिया हुआ है। तो जो फिक्स डिस्टेंस है छः सौ बारह, मान लेते हैं ए की चाल है एक्स और बी की चाल कितनी है वाई है, ए की चाल है एक्स और बी की चाल कितनी है वाई, तो एक्स वाई। अब देखो यहाँ पे एक्स अंतर वाई होगा तो जो बड़ी चाल होगी उसमें से छोटी चाल को घटाएंगे। तो देखो दिया हुआ है बी की तुलना में ट्रेन ए नौ घंटे अधिक समय लेती है, यानी कि अगर ए जो ट्रेन है वो नौ घंटे अधिक समय लेती है, इसका मतलब है कि ए की चाल है कम और बी की चाल है क्या ज़्यादा। इसका मतलब है बी की चाल में से ए की चाल को घटाएंगे तो यहाँ पे बाई माइनस एक्स होगा और टाइम का डिफरेंस कितना है नौ। अब देखो दूसरी कंडीशन में चाल दुगनी कर दी गई ए की, तो टू एक्स इंटू वाई। अब क्या है, बी की तुलना में तीन घंटे कम समय लेता है कौन, ए, यानी कि अब ए की चाल ज़्यादा है तो टू एक्स में से वाई को घटाएंगे इंटू तीन होगा। तो अगर हम इस पोर्शन को, ये तो फिक्स डिस्टेंस है आपकी, तो इसको हम इसके इक्वल रख सकते हैं, तो तीन से काटेंगे, तीन तिया नौ, एक्स वाई से एक्स वाई कैंसिल हो जाएगा आपका। तो इसकी जब गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन दूना छः एक्स माइनस थ्री वाई, और यहाँ पे कितना होगा आपका two y minus two x. तो इसको उधर लेके जाएंगे तो एट एक्स बराबर कितना हो जाएगा फाइव वाई। तो हमें निकालना है बी की चाल, यानी कि वाई का मान निकालना है, तो वाई का मान निकालना है तो x का मान y के टर्म में कितना होगा, एट एक्स बराबर फाइव वाई है, तो x बराबर कितना हो जाएगा आपका फाइव वाई अपान एट। अब किसी एक में मान रख देते हैं, पहले वाले में ही मान रख देते हैं। देखो इसको बस आप याद रखो कितना है पहली वाली इक्वेशन, एक्स वाई बटे वाई माइनस एक्स इंटू नौ।
तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो 612 बराबर कितना दिया हुआ था, एक्स वाई बटे वाई माइनस एक्स इंटू नौ, तो यहाँ पे रख देंगे 612। अब एक्स का मान कितना हमने निकाला है, five y upon eight into y. इसमें से जब यहाँ पे मान रखेंगे five by five y upon eight तो कितना हो जाएगा थ्री वाई अपान एट, तो एट से एट आपका कैंसिल हो गया और इंटू नौ, तो तीन तिया नौ, बाई से वाई आपका कैंसिल हो गया। अब देखो तीन से काटेंगे, तीन दूना छः, ना जाने का जीरो और तिचौक बारह, पाँच से काटेंगे पाँच चौको बीस और जीरो पाँच अट्ठे चालीस, यानी कि चालीस पॉइंट एट होगा। तो तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इसे आप ट्राई करिए। देखिए अगला क्वेश्चन दिया हुआ, ये तो सिंपल क्वेश्चन है, दिया हुआ है शिव ने एक मेज एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये में खरीदी और उसे एक लाख दस हज़ार रुपये में बेच दिया, तो उसे कितने प्रतिशत की हानि हुई? तो पच्चीस हज़ार रुपये का उसे क्या हुआ, घाटा हुआ। और ये घाटा या प्रॉफिट हम लोग किस पे निकालते हैं, हमेशा सीपी पे निकालते हैं। तो सीपी कितना है, एक लाख पैंतीस हज़ार और इंटू क्या करेंगे, हंड्रेड करेंगे। तो तीन जीरो से तीन जीरो यहाँ पे कैंसिल हो गए। अब क्या करेंगे, पाँच से काट लेंगे, पचम पच्चीस, पाँच से काटेंगे पाँच दूना दस, पाँच सत्ते कितना हुआ पैंतीस, यानी कि पाँच सौ बटे कितना हो जाएगा सत्ताईस। तो पहला वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। तो उम्मीद है कि क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अगला देखिए क्वेश्चन दिया हुआ है, तीन श्रेणी के कर्मचारियों ए, बी और सी एक अनुपात दो अनुपात तीन के अनुपात में मजदूरी प्राप्त करते हैं। यदि वे क्रमशः पाँच परसेंट, दस परसेंट और पंद्रह परसेंट की वेतन वृद्धि प्राप्त करते हैं तो उनकी मजदूरियों का नया अनुपात कितना होगा? तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। देखो परसेंट में दिया हुआ है तो हम इस रेशियो को क्या करते हैं, दो दो जीरो चिपका देते हैं, क्योंकि परसेंट हम सौ पे डील करते हैं तो सौ में अगर हम सौ के मल्टीपल में संख्या बना लेंगे तो हमारे लिए ज़्यादा ईजी होगा। तो एक और दो और तीन का अनुपात है, तो दो जीरो यहाँ पे चिपका दिए सौ हो गया, दो जीरो यहाँ पे चिपका दिए दो सौ हो गया, और दो जीरो यहाँ पे चिपका दिए कितना हो गया तीन सौ। रेशियो अब भी वही है। तो देखो दिया हुआ यदि वे क्रमशः पाँच परसेंट, दस परसेंट और पंद्रह परसेंट की वृद्धि करते हैं तो पाँच परसेंट की अगर वृद्धि करेंगे तो सौ का पाँच परसेंट कितना हुआ पाँच, तो पाँच जोड़ेंगे तो इसका नया वेतन कितना हो गया एक सौ पाँच। अब यहाँ पे देखो दूसरे वाले में दस परसेंट की वृद्धि की तो यहाँ पे दो सौ, इसका जो वैल्यू है वो कितना है दो सौ, तो एक परसेंट का मान दो के बराबर, दस परसेंट का मान कितना हुआ बीस के बराबर हुआ, यानी कि इसका वेतन कितना हो गया दो सौ बीस हो गया। और यहाँ पे पंद्रह परसेंट की वृद्धि की गई, यानी कि पंद्रह तिया पैंतालीस की वृद्धि, तो तीन सौ कितना हो गया पैंतालीस। पाँच से काट लेंगे, पाँच दूना दस, पाँच छक्कन पाँच, यहाँ पे काटेंगे पाँच चक्को बीस, पाँच चक्को बीस, और यहाँ पे पाँच छक्का तीस, पाँच नाम पैंतालीस, यानी कि इक्कीस चवालीस और उनहत्तर, यानी कि पहला वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। अगला देखिए क्वेश्चन दिया हुआ है कि रमेश ने तेरह परसेंट प्रतिवर्ष साधारण ब्याज की दर से बारह हज़ार रुपये उधार लिए। रमेश उधार चुकता करने के लिए पाँच वर्षों में कितनी राशि का भुगतान करेगा, यानी कि टोटल पाँच साल का ब्याज प्लस ये जो मूलधन है इसे जोड़ के टोटल धनराशि कितनी होगी। तो अगर सिंपल इंटरेस्ट है तो सिंपल इंटरेस्ट जो होता है वो हर साल उतना ही मिलेगा, तो तेरह परसेंट अगर है तो हर साल तेरह मिलेगा, यानी कि पाँच साल में कितना मिलेगा ब्याज, तेरह पच्चीस पैंसठ परसेंट। तो हम क्या करते हैं, डायरेक्ट पैंसठ परसेंट ये और सौ परसेंट धनराशि। तो आप ऐसे भी कर सकते हो कि बारह हज़ार का डायरेक्ट आप एक सौ पैंसठ परसेंट निकाल दो या पैंसठ परसेंट निकाल के उसमें जोड़ो। तो हम क्या करते हैं, डायरेक्ट बारह हज़ार का एक सौ पैंसठ परसेंट निकाल देते हैं, क्योंकि हमें टोटल धनराशि यानी कि मिश्र धन बताना है। तो जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, इसे सॉल्व करेंगे जीरो, बारह पंचे साठ, फिर बारह छंग बहत्तर और छः कितना हुआ अठहत्तर, और बारह इक्कन बारह और सात कितना हुआ उन्नीस, यानी कि उन्नीस हज़ार आठ सौ। तो तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला जो क्वेश्चन है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार आपका एग्जाम में पूछा गया है, सी एच एस एल में भी शायद पूछा गया है और सी जी एल में भी पूछा गया है। देखिए दिया हुआ है दो संख्याएं पी और क्यू का महत्तम समावर्तक और लघुत्तम समावर्तक क्रमशः ए और बी है, और दिया हुआ है ए प्लस बी बराबर पी प्लस क्यू, तो A cube plus B cube का मान बताना है। तो पी और क्यू का अगर हम एच सी एफ निकालें, पी और क्यू जैसे मान लेते हैं दो संख्याएं, तो इनका एच सी एफ निकालें, वो कितना दिया हुआ है ए, तो इनका एच सी एफ क्या होगा, जब इनमें कुछ भी कॉमन नहीं है तो एक कॉमन होता है, यानी कि एच सी एफ कितना होगा, एक होगा। और इनका एल सी एम वो दिया हुआ है बी, तो इनका एल सी एम क्या होगा, पी इंटू क्यू होगा। अब देखो कंडीशन दी हुई है ए प्लस बी बराबर पी प्लस क्यू, तो ए का मान निकाल लिया वन और बी का मान निकाल लिया पी क्यू, तो बराबर होगा पी प्लस क्यू। अब ये देखो कब सेटिस्फाई होगा, जब हम पी और क्यू बराबर एक एक मान लें, तो यहाँ पे भी दो होगा, यहाँ पे भी दो होगा, यानी कि सेटिस्फाई कर गया। तो A cube plus B cube यानी कि वन का क्यू प्लस वन का क्यू बराबर कितना हुआ दो, तो दो किस ऑप्शन से आएगा, तीसरे वाले ऑप्शन से आएगा, यानी कि तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। तो इसी तरीके से हम क्वेश्चन को करेंगे, ये सबसे अच्छा तरीका है। तो उम्मीद है कि क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए दिया हुआ है छः हज़ार रुपये की राशि तीन वर्ष में कितने प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से सात हज़ार नौ सौ छियासी रुपये हो जाएगी यदि ब्याज वार्षिक रूप से संयोजित किया जाता है। तो यहाँ पे कुछ नहीं करना, अगर आपको वार्षिक ब्याज की दर निकालनी है तो एक साल में मूलधन और मिश्र धन का आपको अनुपात निकालना होगा। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। देखो छः हज़ार से तीन साल में कितनी हो गई, सात हज़ार नौ सौ छियासी। तो हम क्या करेंगे, छः से काट लेंगे। यहाँ पे कितना हुआ एक हज़ार और यहाँ पे छः कन छः, फिर छः तिया अठारह, छः तिया अठारह, छः कन छः, यानी कि तीन साल में ये रेशियो है। तो अगर हम एक साल पे आना चाहते हैं तो यहाँ पे क्यूब रूट लेना पड़ेगा, तो इसका भी क्यूब रूट ले लेंगे, इसका भी क्यूब रूट। तो एक हज़ार का कितना होगा दस और इसका कितना होगा ग्यारह, यानी कि एक साल में मूलधन और मिश्र धन का अनुपात दस से ग्यारह हो गया, यानी कितना ब्याज मिला एक, एक मिला दस पे, तो सौ पे कितना मिलेगा दस परसेंट, यानी कि ब्याज की दर क्या होगी दस परसेंट होगी, यानी कि पहला वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। उम्मीद है कि क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन तो मौखिक कर सकते हैं। देखो x की पावर फाइव है, उसको डिवाइड करेंगे x की पावर फोर से तो कितना बचा x, फिर उस पे पावर अगर तीन चढ़ाएंगे तो x की पावर तीन हो गया, डिवाइड करेंगे x की पावर दो से तो कितना बचेगा x, यानी कि चौथा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन जो है वो भी सिंपल है, यहाँ पे बहुलक बताना है, यानी कि जो संख्या सबसे ज़्यादा बार यूज़ होगी वही बहुलक होगी। तो पाँच जो है वो सबसे ज़्यादा बार यूज़ किया गया है, तो यहाँ पे क्या होगा, पाँच ही इसका क्या होगा, बहुलक होगा। पाँच तीन बार आया है, बाकी संख्याएं दो दो बार आई है, तो दूसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला देखिए क्वेश्चन, ये भी काफ़ी सिंपल है, दिया हुआ है मेट्रो ट्रेन के दैनिक टिकट का मूल्य एक सौ बीस रुपये है और मासिक पास का मूल्य कितना है, बत्तीस सौ छिहत्तर रुपये है। यदि सोहन मासिक पास खरीदता है और महीने में तीस दिन यात्रा करता है तो उसे कितने प्रतिशत की बचत होगी। तो अगर देखो वो डेली यात्रा करता है, तीसों दिन या उसने यात्रा की, तो पास अगर बनवाया तो कितना रुपये उसे देना पड़ा, बत्तीस सौ छिहत्तर। लेकिन अगर वो डेली किराया दे के जाता तो कितना उसे देना पड़ता, बारह तिया छत्तीस, यानी कि छत्तीस सौ रुपये उसे देना पड़ता। तो कितने की बचत उसकी हो गई, देखो चौबीस ये और तीन सौ, यानी कि तीन सौ चौबीस की बचत हो गई। तो तीन सौ चौबीस जो है वो छत्तीस सौ का कितना परसेंट है, तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएंगे, छः से काटेंगे छः पंचे तीस, छः चौक चौबीस, छः छंग छत्तीस, छः नौ चौवन, यानी कि नौ परसेंट की क्या होगी, बचत होगी, यानी कि तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन मौखिक कर सकते हो। देखो दिया हुआ है एक रेलगाड़ी किसी स्थिर वस्तु को 25 सेकंड में पार करती है, यदि रेलगाड़ी की गति 25 मीटर पर सेकंड है तो रेलगाड़ी की लंबाई क्या होगी। आपको पता होना चाहिए कि अगर रेलगाड़ी किसी स्थिर वस्तु को पार करती है और ऐसी वस्तु को पार करती है जिसकी लंबाई उसकी तुलना में ना के बराबर है, तो वो अपनी लंबाई के बराबर दूरी तय करती है। यानी कि यहाँ से हमें ये समझ में आया कि ट्रेन अपनी लंबाई को 25 सेकंड में पार करती है तो कितनी दूरी तय करेगी। अब देखो 25 सेकंड में पार करती है, चाल कितनी है 25 मीटर पर सेकंड, तो दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुणे समय, यानी कि 25 इंटू पच्चीस करेंगे कितना होगा, 625 होगा। तो पहला वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। तो उम्मीद है कि क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है दो कक्षाओं एम और एन के औसत अंक क्रमशः 25 और 40 हैं और प्राप्त समग्र औसत जो है वो 30 है, तो कक्षा एम और एन के छात्रों का अनुपात क्या होगा। यानी कि क्वेश्चन में ये दिया हुआ है एम और एन दो कक्षाएं हैं, इसका औसत है 25 और इसका औसत है 40 और टोटल का कितना है 30 है। तो यहाँ पे एलिगेशन लगा देंगे, जो जिसमें से घटेगा उसमें से उसे घटा देंगे। तो यहाँ पे कितना आएगा 10 और यहाँ पे कितना आया 5, यानी कि इसका रेशियो कितना होगा 2 और 1 का होगा। यानी कि छात्रों की जो संख्या है उसका अनुपात कितना होगा 2 और 1 होगा। यानी कि पहला वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला देखिए क्वेश्चन दिया हुआ है, एक लड़ाकू विमान 1440 किलोमीटर पर घंटे की गति से चलता है, एक सेकेंड में वह कितने मीटर की दूरी तय करेगा। तो क्या करना है यहाँ पे, बस इसकी चाल को मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करना है। और चाल क्या होती है, एक यूनिट टाइम में चली गई दूरी को हम लोग क्या बोलते हैं, चाल बोलते हैं। तो बस जैसे मीटर पर सेकेंड में मान लेते हैं 10 मीटर पर सेकेंड चाल आई, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये एक सेकेंड में 10 मीटर चलेगा। तो बस वही आपको बताना है कि कितने मीटर की दूरी पर एक सेकेंड में तय करेगा, यानी कि चाल को मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करना और जितनी चाल आएगी उतनी ही दूरी वो एक सेकेंड में तय करेगा। तो 1440 किलोमीटर पर घंटे में दिया हुआ है, इसे मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करना है, यानी कि चाल बड़ी है उसको छोटे में कन्वर्ट करना है, तो छोटे से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि पाँच बटे अठारह से, तो अठारह अट्ठे एक सौ चवालीस होता है, यानी कि आठ पंचे चालीस, कितना हुआ 400 मीटर पर सेकेंड। तो 400 मीटर पर सेकेंड का मतलब क्या हुआ, ये एक सेकेंड में 400 मीटर की दूरी तय करती है। तो चौथा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला देखिए क्वेश्चन दिया हुआ है, ए और बी दो संख्याएं हैं जिनका मध्य अनुपाती जो है वो 6 है और तृतीय अनुपाती जो है वो 48 है, तो ए और बी का मान क्या होगा। देखो आप ऑप्शन से भी कर सकते हो, माध्य अनुपाती जो है वो 6 है ए और बी का, तो ए और बी का अगर मध्यानुपाती 6 है, यानी कि बीच वाला जो मान है वो 6 दिया हुआ है, तो मध्यानुपाती अगर है तो इसका वर्ग यानी कि 6 का वर्ग 36 वो ए और बी के गुणनफल के बराबर होगा। तो देखो बारह तिया छत्तीस और यहाँ पे कितना हुआ, बादशाह बहत्तर, छः छंग छत्तीस, छः तीन अठारह, यानी कि दो ऑप्शन ऐसे कैंसिल हो गए, सिर्फ तीसरा हो सकता है और पहला हो सकता है। अब देखो तृतीयानुपाती अड़तालीस आना चाहिए, तो तीन और बारह अगर लें तो तृतीयानुपाती क्या अड़तालीस है इसका, तो चेक कर लो भाई, बीच वाले का वर्ग इनके गुणनफल के बराबर होगा, तो बारह का वर्ग कितना हुआ एक सौ चवालीस और अड़तालीस तिया कितना होता है एक सौ चवालीस, यानी कि पहले वाले से कंडीशन सेटिस्फाई होगी, तो यही वाला आंसर जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। आप इससे वैसे भी कर सकते हो, यहाँ पे वैल्यू रख के ए और बी का मध्यानुपाती कितना है छः है, तो छः का वर्ग छत्तीस बराबर कितना हुआ ए बी, और तृतीयानुपाती कितना है अड़तालीस, यानी कि ए बी और तृतीयानुपाती कितना है अड़तालीस, तो बी स्क्वायर बराबर कितना हुआ अड़तालीस है। तो यहाँ पे ए को चाहे बी के टर्म में निकालो या बी को ए के टर्म में निकालो और यहाँ पे रखो, तो इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो तीन और बारह ही आएगा, यानी कि पहला वाला जो ऑप्शन है आपका वो बिल्कुल करेक्ट होगा। तो उम्मीद है कि क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन दंडारेख का दिया गया है, किस कंपनी की बिक्री का प्रतिशत उसके उत्पादन के संदर्भ में सबसे अधिक है, यानी कि किस कंपनी ने जो उत्पादन किया वो मैक्सिमम उसने बिक्री कर दी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि सबसे ज़्यादा जो मैक्सिमम जो प्रोडक्शन के साथ अगर हम बिक्री का अनुपात देखें तो ए वाले का ही, क्योंकि उसने 900 का उत्पादन किया और 650 की बिक्री कर दी। बाकी सभी में आप देखो, यहाँ पे बी में देखो 700 का उत्पादन हुआ, सिर्फ 300 की बिक्री कर पाई। इसमें 300 का उत्पादन किया और 150 का ही बेच पाया, यानी कि जो मैक्सिमम इसका परसेंटेज होगा वो ए में ही आएगा, यानी कि दूसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है।
अगला देखिए क्वेश्चन दिया हुआ है, किसी समकोण त्रिभुज का जो कर्ण है वो उनतालीस सेंटीमीटर है और अन्य दो भुजाओं का अंतर कितना है इक्कीस सेंटीमीटर। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा? तुरंत देखो समझ जाओ आप कि अगर कर्ण जो है समकोण त्रिभुज है और कर्ण कितना है उनतालीस, तो हमेशा ट्रिपलेट बनता है। आपने देखा यार तेरह तिया उनतालीस, यानी कि तुरंत आपके दिमाग में आया पाँच बारह और तेरह का ट्रिपलेट, और उनतालीस है यानी कि तीन से इसे गुणा किया जा रहा है, यानी कि इसकी अन्य भुजाएं क्या होंगी, एक होगी बारह तिया छत्तीस और एक कितनी होगी पाँच तिया पंद्रह, यानी कि ये कितना हो गया पंद्रह और ये कितना हो गया छत्तीस, यानी कि लंब भी निकाल लिया और आधार भी निकाल लिया। अब त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटे दो आधार इंटू लंब, यानी कि पंद्रह इंटू कितना हो जाएगा छत्तीस, तो दो से काटेंगे अठारह, तो अठारह को पंद्रह से गुणा करेंगे कितना आएगा दो सौ सत्तर, यानी कि दूसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, देखिए दिया हुआ है एक व्यापारी किसी वस्तु को चौबीस सौ रुपये में बेचकर पच्चीस परसेंट का लाभ प्राप्त करता है। यदि उसने उस वस्तु को इक्कीस सौ साठ रुपये में बेचा होता तो उसका लाभ या हानि प्रतिशत क्या होगा। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, देखो एक सौ पच्चीस परसेंट की जो वैल्यू है वो चौबीस सौ के बराबर है, तो यहाँ से पहले निकालेंगे सौ परसेंट की वैल्यू, तो सौ परसेंट की वैल्यू कितनी होगी चौबीस सौ बटे कितना हुआ एक सौ पच्चीस और इंटू कितना हुआ हंड्रेड, तो पच्चीस से काट लेंगे भाई, पच्चीस चौक्कू सौ और पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पाँच से काटेंगे पाँच चौक्कू बीस और पाँच अट्ठे चालीस, तो कितना आया चार जीरो चार अट्ठे बत्तीस और चार चौक्कू सोलह और तीन कितना हुआ उन्नीस, यानी कि सीपी कितना आ गया उन्नीस सौ बीस और बेच कितने का रहा है इक्कीस सौ साठ का, यानी कि कितने का फ़ायदा हुआ भाई, घटा लेंगे भाई जीरो और छः से दो गया तो कितना बचा चार, और यहाँ पे ग्यारह में से नौ गया तो कितना बचा दो, यानी कि दो सौ चालीस का फ़ायदा हुआ। किस पे हुआ उन्नीस सौ बीस पे, तो सौ पे कितना होगा, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, काटेंगे इसे तो कितना आएगा यहाँ पे चौबीस अट्ठे आठ चौको बत्तीस आठ दूनी सोलह, यानी कि चौबीस अट्ठे एक सौ बानवे, तो सौ बटे आठ का मान कितना होगा साढ़े बारह परसेंट, यानी कि साढ़े बारह परसेंट का लाभ होगा। तो तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला देखिए क्वेश्चन दिया हुआ है कि एक पच्चीस मीटर लंबे और पंद्रह मीटर चौड़े माप के भवन के साथ थ्री पॉइंट फाइव मीटर एक समान चौड़ाई का मार्ग है, पच्चीस पॉइंट फाइव जीरो प्रति वर्ग मीटर की दर से मार्ग की फ्लोरिंग लागत क्या होगी। यानी कि क्वेश्चन में ये दिया हुआ है कि एक आयत है जिसकी लंबाई है पच्चीस और चौड़ाई कितनी है पंद्रह, इसके चारों तरफ थ्री पॉइंट फाइव मीटर चौड़ा एक रास्ता बनाया गया। तो आपको रास्ते का क्षेत्रफल पहले निकालना है और फिर उस पर फ्लोरिंग का खर्चा कितना है पच्चीस पॉइंट फाइव जीरो है, तो उससे गुणा करेंगे तो वो फ्लोरिंग की लागत आएगी। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, देखो बस इतना ध्यान रखो कि अगर रास्ता बाहर बनाया जाता है तो रास्ते का जो क्षेत्रफल होता है वो टू एक्स लंबाई प्लस चौड़ाई प्लस टू एक्स होता है। तो एक्स क्या है, जहाँ पे जितनी चौड़ाई का, जितनी मोटाई का रास्ता बनेगा। तो 3.5 है तो दो से गुणा करेंगे तो कितना हुआ सात। अब 25 और 15 कितना हुआ 40 और 7 कितना हुआ सैंतालीस, यानी कि टोटल ये क्षेत्रफल हुआ और इसे गुणा कर देंगे 25.50 से। तो जब इसे मल्टीप्लाई करेंगे और सॉल्व करेंगे तो आंसर आएगा तिरासी सौ नवासी पॉइंट फाइव, यानी कि पहला वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अब देखिए अगला क्वेश्चन तो मौखिक आप कर सकते हैं। दिया हुआ एक्स किसी कार्य को पूरा करने में वाई की तुलना में 10 दिन कम समय लेता है। एक्स और वाई दोनों मिलकर उस कार्य को 12 दिन में पूरा करते हैं, तो वाई अकेले कितने दिन में करेगा? देखो एक्स और वाई दोनों मिलकर कितने दिन में करते हैं, 12 दिन में, और इन दोनों के जो काम है एक्स किसी कार्य को पूरा करने में वाई की तुलना में 10 दिन कम लेता है, यानी कि एक्स का जो टाइम है वो वाई से 10 दिन कम है। तो यहाँ पे देखो अगर 20 और 30 ले लो तो दोनों मिलके उस कार्य को 12 दिन में करेंगे। कैसे? देखो यहाँ पे अगर हम एलसीएम लें तो कितना होगा 60, तो 20 तिया और यहाँ पे 30 दूना, तो तीन दो पाँच, पाँच से डिवाइड करें कितना आया 12, यानी कि सेटिस्फाई कर रहा है, और डिफरेंस भी कितना है 10 का, यानी कि अगर बाई का पूछा गया है बाई को कितना समय लगेगा तो 30 दिन, और एक्स का अगर पूछा जाता तो कितना होता 20 दिन, यानी कि चौथा वाला जो ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है। आप इससे वैसे भी सॉल्व करके कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। देखिए अगला दिया है क्वेश्चन कि एक लाख अस्सी हज़ार का तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट का पॉइंट वन फाइव परसेंट कितना होगा। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो एक लाख अस्सी हज़ार तैंतीस से एक बटे तीन परसेंट का मतलब होता है एक बटे तीन, तो डायरेक्ट इसका एक बटे तीन अगर निकालेंगे तो तिछाक अठारह, यानी कितना आ जाएगा साठ हज़ार आएगा। फिर उसका पॉइंट वन फाइव परसेंट, तो point one five percent, percent का मतलब बटे सौ, पॉइंट हटाएंगे दो जीरो और बढ़ा देंगे तो चार जीरो से आपके चार जीरो कैंसिल हो गए, पंद्रह छक्का नब्बे, यानी कि दूसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला देखिए क्वेश्चन दिया हुआ है, एक बैग में तीन अनुपात दो अनुपात तीन के अनुपात में एक रुपये पचास पैसे और दस पैसे के रूप में पच्चीस पॉइंट एट रुपये की राशि है, तो बैग में पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी होगी। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, देखो यहाँ पे सिक्कों की संख्या का अनुपात दिया है लेकिन जो वैल्यू दी है वो रुपए में दी है, तो इसको हम रुपए में कन्वर्ट कर लेंगे। तो अगर एक रुपये के तीन सिक्के हैं तो रुपए कितने हुए तीन, पचास पैसे के अगर दो सिक्के हैं तो रुपए कितने हुए एक, दस पैसे के अगर तीन सिक्के हैं तो रुपए कितने हुए पॉइंट तीन, यानी कितना हो गया फोर पॉइंट तीन की वैल्यू जो है वो पच्चीस पॉइंट एट के बराबर है। तो पॉइंट से पॉइंट कैंसिल हो जाएगा। अब देखो तीन की हम किससे गुणा करें कि लास्ट में आपका आठ आए, तो छः तीन अठारह होता है, तो छः तीन अठारह, छः चौक चौबीस, यानी कि पूरा छः बार चला जाएगा, तो एक रेशियो का मान छः के बराबर। तो आपको पचास पैसे के सिक्कों की संख्या बतानी है, यानी कि छः दूनी बारह, तो चौथा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला देखिए क्वेश्चन, ये भी बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। दिया हुआ बीस अवलोकनों का माध्य जो है वो पचासी था, परंतु बाद में यह पाया गया कि सत्तानवे को गलती से सेवेंटी नाइन पढ़ लिया गया, यानी कि उनासी पढ़ लिया गया, तो सही माध्य क्या होगा? तो बस गलती में सुधार कर लेंगे। देखो बीस अवलोकनों का जो औसत है वो कितना है पचासी है, सत्तानवे लिखना था, जो लिखना है उसे प्लस में लो और जो हमें गलती से हमने लिख दिया उसे हटा दो, तो माइनस सेवेंटी नाइन कर देंगे। तो डिफरेंस निकालो इसका कितना होगा, सत्रह में से नौ गया तो यहाँ पे कितना बचा आठ, और यहाँ पे आठ में से एक गया तो कितना बचा, आठ में से सात गया तो कितना बचा एक। अब बीस से अगर डिवाइड करेंगे तो कितने का डिफरेंस आएगा, पॉइंट नाइन का, यानी कि पॉइंट नाइन और बढ़ा देंगे इसमें, तो जो नया एवरेज होगा वो पचासी पॉइंट नाइन होगा। कितना होगा, पचासी पॉइंट नाइन होगा, यानी कि चौथा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला देखिए क्वेश्चन दिया हुआ है, यदि किसी वर्ग की भुजा की लंबाई किसी वृत्त के व्यास के बराबर है, इसका मतलब है तुरंत समझ गए कि जो वृत्त बना हुआ है वो वर्ग के अंदर बना हुआ है, तब वर्ग और वृत्त के क्षेत्रफल का अनुपात कितना होगा। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर देखो आप जो वर्ग बना हुआ है और इस तरीके से सर्किल बना हुआ है, तभी इसका जो व्यास है वो इसकी भुजा के बराबर होगा। तो वर्ग की अगर मान लेते हैं भुजा ए है तो इसका एरिया कितना होगा, भुजा स्क्वायर, और इसकी जो व्यास है वो अगर ए के बराबर है तो रेडियस कितनी होगी, ए बाई टू होगी। और वृत्त का क्षेत्रफल कितना होता है, पाई आर स्क्वायर, यानी कि pi into A square upon four होगा। तो ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल हो गया, फोर अपान पाई, पाई की वैल्यू रख दो बाईस बटे सात, तो सात आपका ऊपर जाएगा, दो से काटेंगे यहाँ पे कितना हो जाएगा, सात दूनी चौदह रेशियो ग्यारह। तो यानी कि पहला वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। तो उम्मीद है कि क्लास को अगर आपने यहाँ तक देखा होगा तो आपको सारे क्वेश्चन बेहतर तरीके से समझ में आए होंगे। बस आपको करना क्या है कि इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।